India will be a super power by 2050, शर्त लगा लो। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आज से 30 या 40 साल पहले दुनिया के कितने लीडरशिप पोजीशंस में इंडियंस या इंडियन ओरिजिन के लोग हुआ करते थे, चुनिंदा ही। पर आज एक इंक्रीजिंग डिमांड है लीडरशिप रोल्स में इंडियंस को फिट इन करने की। आज से 30 साल पहले दुनिया के रिचेस्ट पीपल ऑन अर्थ की लिस्ट में कितने इंडियंस फीचर होते थे, पर आज हमने कुछ टॉप स्पॉट्स ऑक्यूपाई किए हुए हैं। इंडिया तेजी से टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर रहा है and by 2050 we will be a super power nation. और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारा education system. हे एवरीबॉडी, मैं हूँ प्रिया और आज की वीडियो में हम जानेंगे इंडिया के education system के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं शुरुआत से। तो इंडिया का जो ओल्डेस्ट education system है ना, उसे Gurukul कहते हैं, जिसमें स्टूडेंट को शिष्य और टीचर को गुरु नाम से जाना जाता था। इस सिस्टम में जो शिष्य होता था वो गुरु के घर में ही रह के सीख प्राप्त करता था, प्लस उनके रोजमर्रा के काम में हेल्प भी करता था। ऐसे में गुरु और शिष्य के बीच में एक इमोशनल बॉन्डिंग डेवलप होती थी। ये जो सिस्टम है ना Gurukul का, इसमें लिटरेचर, रिलीजन, वॉरफेयर, स्क्रिप्चर्स, इन सब की practical नॉलेज पे ज़्यादा फोकस किया जाता था और इसीलिए इसे दुनिया का बेस्ट education system भी कहा जाता है। और हो भी क्यों ना, अगर आपको किसी भी चीज़ की practical नॉलेज मिल रही है जो आपके रोज़मर्रा के जीवन में काम आने वाली है तो वो अच्छी तो होगी ही। गांधी जी ने भी इसी education system को designed as a beautiful tree भी कहा है। ये तो हुआ इंडिया का ओल्डेस्ट education system. अब बात करते हैं इंडिया के Modern Education system के बारे में, जिसे हम आज फॉलो करते हैं। इस सिस्टम की फाउंडेशन ब्रिटिशर्स ने 1830 में की थी, जिसे थॉमस बैबिंगटन मैकॉले के रिकमेंडेशन पर सेटअप किया गया था। ये वही सिस्टम है जिसमें क्लासरूम लर्निंग के कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस किया गया। इस सिस्टम में ज़्यादा फोकस किया गया है साइंस और मैथमेटिक्स जैसे सब्जेक्ट पर, और फिलोसफी, एथिक्स, मॉरल वैल्यूज और मेटाफिजिक्स जैसे सब्जेक्ट्स को education system से ड्रॉप कर दिया गया। और सबसे बड़ा चेंज जो इंट्रोड्यूस किया गया वो ये कि अब से सारी एजुकेशन इंग्लिश में कंडक्ट की जाएगी। 1947 में देश आज़ाद हुआ और 1948 में सेटअप की गई देश की पहली एजुकेशन कमीशन डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की चेयरमैनशिप के अंडर। इंडिया में हायर education system की क्या रिक्वायरमेंट रहेगी, यही जानने के लिए इस कमीशन को सेटअप किया गया था और इसे यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन के नाम से जाना जाता है। ऐसे ही इंडिया में Kothari commission, Acharya Narendra Dev committee, Muralidhar commission, knowledge commission और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ऑफ 1986 और सबसे रिसेंट है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ऑफ 2020। इन्हीं कमिटीज और पॉलिसीज के रिकमेंडेशन के थ्रू education system में काफ़ी डेवलपमेंट लाए गए हैं। कोविड के टाइम पे Online education और online learning के काफ़ी चर्चे रहे हैं। कई सारे लोगों ने तो ऐसी ऐसी चीज़ें सीखी हैं जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। वहीं बहुत सारे लोग जिनकी एजुकेशन इनकम्प्लीट रह गई थी, उन्होंने अपनी लर्निंग कंप्लीट की है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ऑफ 2020 ने भी Online education पे काफ़ी फोकस किया है। इतने सारे लोगों का इंटरेस्ट देखते हुए काफ़ी सारी कंपनीज ने Online education के थ्रू अपने नए कोर्सेज लॉन्च किए, जिनमें से एक है एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है जिनके जो कोर्सेज होते हैं वो practical स्किल्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं।
Udemy, Udemy,
आज की डेट की दो ऐसे कोर्सेज हैं जिनमें मुझे भी बहुत इंटरेस्ट है और जो बहुत रिलेवेंट है।
Udemy,
पहला है कंप्लीट Digital Marketing Course. इसमें ना आप SEO marketing, email marketing, Google, Facebook, YouTube, इनमें मार्केटिंग कैसे की जानी चाहिए ये सीख सकते हैं।
दूसरा है social media marketing mastery course. इसमें जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जैसे इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, ट्विटर, इनमें मार्केटिंग कैसे की जानी चाहिए ये आप सीख सकते हैं। इन दोनों ही कोर्सेज के बारे में और जानकारी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है ना वहाँ मिल जाएगी। ये दोनों ही कोर्सेज बहुत अफोर्डेबल है और इनमें आपको एक्सपर्ट गाइडेंस भी मिलेगी। अब ये जो एक्सपर्ट है ये एक्सपीरियंस प्रोफेशनल्स है, मतलब ये आपको practical skills, practical solutions provide करेंगे जिसे आप डायरेक्टली अपने काम में अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो कोर्सेज है ये आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से कंप्लीट कर सकते हैं। आपको पता है गवर्नमेंट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू online learning पे काफ़ी फोकस कर रही है, पर online learning के अपने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दोनों ही होते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट है फ्लेक्सिबिलिटी का। ये कोर्सेज आप अपने फ्री टाइम में कर सकते हैं बिना अपने डेली कामों को डिस्टर्ब किए। दूसरा बेनिफिट है अफोर्डेबिलिटी का और तीसरा फायदा है डाइवर्स ऑप्शंस का। अगर आपको कुछ भी सीखना हो, चाहे वो Digital Marketing के कोर्सेज हो या फ्लुएंट इंग्लिश बोलना सीखना हो, कोई भी कोर्स आपको ऑनलाइन काफ़ी इजीली मिल जाता है। पर वहीं डिसएडवांटेजेस की बात करें तो Online Education में टीचर टू स्टूडेंट फीडबैक काफ़ी कम होता है, स्टूडेंट्स का स्क्रीन टाइम बढ़ता है और वन ऑन वन गाइडेंस नहीं मिल पाता है टीचर्स से। अब gurukul से लेकर online learning तक इंडिया काफ़ी एडवांस कर चुका है, पर एक बात जो तब भी सही थी और आज भी वो ये कि स्टूडेंट्स के लिए practical लर्निंग, practical स्किल्स बहुत ज़रूरी है। एज स्टूडेंट्स आपको क्या ज़्यादा बेनिफिशियल लगता है, क्लासरूम्स या online learning, और क्यों? ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। That's it for now. See you in another class. Bye bye.